सवा लाग से एक लडाऊं, चिडियन ते मैं बास तुडाऊं, तबे गोविन सिंग नाम कहाऊं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एजुकेशनल इंसाइड, तोस्तो आज गुरु गोविन सिंग जी की जैनती है, और इस जैनती के उपलक्ष में उत्तर प्रदेश सरकार ने शासकी अवकास की घोशना किया है। इनके पुत्रों को खास तोर पे उस समय मुगल बाश्या अवरंग जेब था और वो एक कटर शाशक था और इसलाम धर्म जबरजस्ती उनको अंगीकार कराना चाहता था लेकिन इनके पुत्र दोस्तो बिलकुल शहीद हो गए लेकिन उन्होंने इसलाम धर्म को जबरजस्त अंगीकरन नहीं किया आज आईए देखते हैं कि गुरु गोविन सिंग की कुछ प्रेणा दायक बाते हैं जो कि इस वीडियो में दोस्तों हम चर्चा करेंगे दोस्तों आप देख सकते हैं कि किस रूप में इन्होंने सिक धर्म को शशक्त कराया गुरु गोविन सिंग जी का नेत्रितो सिक समुदाय के इतिहास में बहुत कुछ नया लेकर आया उन्होंने सोला सो निन्यानवे में बैसाखी के दिन खालसा जो कि सिक धर्म के विदिवत देख्षा प्राप्त अनुयाईयों का एक समुव है उसका निर्माड किया सिक समुदाय के एक सभा में उन्होंने सब के सामने पूछा कौन अपने सर का बलिदान देना चाहता है उसी समय एक स्वम सिवक इस बात के लिए राजी हो गया और गुरू गोविन सिंग उसे तंबू में ले गए और कुछ देर बाद वापस लोटे एक खून लगे हुई तलवार के साथ गुरू ने दोबारा उस भीड के लोगों से यही सवाल दोबारा पूछा और उसी प्रकार एक वेक तिराजी हुआ और उनके साथ गया पर वे तंबू से जब बाहर निकले तो खून से सनथ अलवार उनके हाथ में था इसी क्रम में पांचवा स्विम सिवक जब उनके साथ तंबू के भीतर गया कुछ देर बाद गुरू गोविन सिंग सभी जीविस सेवकों के साथ वापस्त लूटे और उनने पंज प्यारे या पहले खालसा का नाम दिया उसके बाद गुरू गोविन सिंग जी ने एक लोहे का कटोरा लिया और उसमें पानी और चीनी मिला कर दुधारी तलवार से घोल कर अमरित का नाम दिया पहले पाँच खालसा के बनाने के बाद उन्हें छटवा खालसा का नाम दिया गया जिसके बाद उनका नाम गुरु गोविंद राय से गुरु गोविंद सिंग रख दिया गया उन्होंने पाँच ककारों का महत्त्य खालसा के लिए समझा और कहा केश, कंगा, कडा, कृपान और कच्चेरा यानि कक्षा इधर 27 दिसंबर सन 1704 को दोनों छोटे साहेवजादो और जोरावर सिंग वा फते सिंग को दिवारों में चुनवा दिये दोस्तो ये गुरु गुविन सिंग जी के सुपुत्र थे जब यह हाल गुरु जी को पता चला तो उन्होंने अवरंग जेब को एक जफर नामा विजे की चिठी लिखा जिसमें उन्होंने अवरंग जेब को चेतावनी दिख तेरा सामराज नस्ट करने के लिए खालसापन तयार हो गया है आठ मईस सन 1705 में मुक्तसर नामकस्थान पर मुगलों से भयानक युद्ध हुआ जिसमें गुरु जी की जीत हुई अक्टूबर सन 1706 में गुरु जी दक्षण में गए जहां पर आपको औरंग जेब यानि मुगल बासा की मृतु का पता चला आउरंग जेब ने मरते समय एक शिकायत पत्र लिखा था हिरानी की बात है कि जो सब कुछ लुट चुका था गुरु जी वो फताह नामा लिख रहे थे वा जिसके पास सब कुछ था वा शिकस्त नामा लिख रहा था इसका कारण था सच्चाई गुरु जी ने सदय अत्याचार की बिरुद लड़ाई लड़ी थी ना कि अपने नीजी लाप के लिए जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि फता नामा शिकस्त नामा औरंग जेब भी दोस्तों मान गया था गुरु जी का लोहा और औरंग जेब किमृत के बाद अपने बहादुर शाह को बासा बनाने में गुरु जी ने मदद की गुरु जी वा बहादुर साह के संबंध अत्यमधूर थे इन संबंधों को देखकर सरहत का नवाब वजीद खान घवरा गया अता उसने दो पठान गुरु जी के पीछे लगा दिये इन पठानों ने गुरु जी पर धोके से घातक वार किया जिसे 7 अक्टूबर 1708 में गुरु गोविन सिंग जी की नादेण साहिब में दिविजोदी में लिन हो गे अंत समय आपने सिखों को गुरु गरंथ साहब को ही अपना गुरु मानने को कहा खुद भी माथा टेका गुरु जी के बाद माधोदास ने जिसे गुरु जी ने सिख बनाया था बंदा बहादूर सिंग बहादूर नाम दिया था सरहाथ पराकरमन किया और अत्याचारियों की इट से इट बचा दी तो ये दोस्तों कुछ प्रेरक प्रसंग रहे इसको मैंने आपके साथ चर्चा किया आज के दिन हम लोग गुरू गोविन सिंग जी का जन्म दिवस मना रहे हैं सच्चे सपूत रहे देश के आज के लिए इतना है थेंक्स फर वाचिंग ए लिसनिक दिस इज़े प्रकास तुभी साइडिंग आप